Hallo DLG Familie, na wie geht's? इस वीडियो में हमने डिस्कस करने हैं टॉप हंड्रेड वर्ब्स जो कि Akkusativ या फिर Dativ केस फॉलो करते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इन तीनों लेवल्स के वर्ब्स हम कवर करेंगे। Los geht's! सबसे पहले ये देख लेते हैं कि वर्ब्स इंपॉर्टेंट क्यों होते हैं, क्योंकि इन्हीं से हमें पता चलता है कि एक सेंटेंस में क्या काम हो रहा है। जैसे कि Ich esse ein Brötchen, मैं एक बन खा रही हूँ। German Verbs काफ़ी अलग इसलिए होते हैं क्योंकि वो स्पेसिफिक केसेस फॉलो करते हैं। कुछ वर्ब्स सिर्फ Akkusativ फॉलो करते हैं, कुछ सिर्फ Dativ फॉलो करते हैं और कुछ दोनों को फॉलो करते हैं। तो इनको सेंटेंसेस में यूज़ करने के लिए हमें टेबल्स आने चाहिए। ये टेबल्स किस चीज़ के हैं? डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल्स के टेबल्स हैं और पर्सनल या पोजेसिव प्रोनाउंस के। इन सभी टेबल्स को मैंने रिसेंटली एक वीडियो में डिस्कस किया था, उसको मैं लिंक कर दूंगी, उसको आप चेक करके टेबल्स के बारे में आइडिया ले सकते हैं। तो जब भी आप कोई नया वर्ब याद करते हैं तो उसके साथ साथ उसका केस भी याद कर लिया करें। जैसे कि kaufen है ख़रीदना, तो kaufen अपने बाद Akkusativ केस फॉलो करता है। तो Kuchen एक मस्कुलिन नाउन है, तो एक केक Akkusativ में हो जाएगा einen Kuchen। तो ich kaufe einen Kuchen, मैं एक केक खरीद रही हूँ। वर्ब्स को सही से याद करने के लिए हमें उसके करेक्ट केसेस को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, वरना हम ग्रामर की गलतियाँ करते हैं। अगर हम कहें ich frage dir, मैं तुमसे पूछती हूँ, तो ये गलत होगा। इसका सही ये होगा ich frage dich, क्योंकि fragen Akkusativ केस को फॉलो करता है। तो German Verbs को उनके केसेस के मुताबिक आप बाय हार्ट याद कर लें और हर रोज़ रिपीट करें। लिस्ट आपको कहाँ से मिलेगी? इस वीडियो को देखकर जब आपको ओवरव्यू दिखाया जाएगा तो उसको आप याद कर सकते हैं। तो जब आप उन वर्ब्स को याद कर लेंगे तो फिर बहुत अच्छे चांसेस हैं कि आप उसको स्पीकिंग में भी फिर करेक्टली यूज़ करा करेंगे। अब हम एक एक करके सभी वर्ब्स को उनकी एक एक एग्जाम्पल के साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहला बेसिक वर्ब haben, to have, और जो भी वर्ब्स यहाँ पे यूज़ किए जाएंगे उनके साथ उनका केस लिखा हुआ करेगा। एग्जाम्पल है ich habe einen Apfel, मेरे पास एक सेब है।
Lesen, पढ़ना। Sie liest ein Buch. वो एक किताब पढ़ रही है। Hören, सुनना। Ich höre die Vögel. मैं परिंदों को सुन रही हूँ। Finden, मिलना। Findest du meine Wohnung schön? क्या तुम्हें मेरा अपार्टमेंट अच्छा लगा है? Sehen, देखना। Ich sehe hier ein Auto. मैं यहाँ एक गाड़ी देख रही हूँ। Essen, खाना। Ich esse ein Brötchen. Trinken, पीना। Er trinkt einen Kaffee ohne Zucker. वो पीता है कॉफ़ी चीनी के बगैर। Suchen, ढूंढना। Ich suche einen Computer. Machen, करना। Ich möchte einen Deutschkurs machen. मैं चाहती हूँ एक जर्मन कोर्स करना। Lieben, प्यार करना। Er liebt seine Frau. वो अपनी बीवी से प्यार करता है। Kaufen, खरीदना। Er kauft ein Hemd. वो खरीद रहा है एक शर्ट। Verkaufen, बेचना। Er verkauft sein Auto. वो बेच रहा है अपनी गाड़ी। Öffnen, खोलना। Sie öffnet das Fenster. वो खिड़की खोल रही है। Schließen, बंद करना। Ich schließe die Tür. मैं दरवाज़ा बंद कर रही हूँ। Fragen, पूछना। Ich frage dich noch einmal. मैं तुम्हें फिर से एक बार पूछती हूँ। Anrufen, कॉल करना। Ich rufe meine Freundin an. मैं अपनी सहेली को कॉल कर रही हूँ। Trennbares Verb है तो इसका प्रीफिक्स एंड पर जाता है। Abholen, पिक करना। Ich hole dich morgen ab. मैं तुम्हें कल पिक कर लेता हूँ। Einladen, दावत देना। Ich möchte dich einladen. मैं तुम्हें बुलाना चाहती हूँ, दावत देना चाहती हूँ। Besuchen, विजिट करना। Ich besuche meine Eltern. मैं अपने पेरेंट्स को मिलने जा रही हूँ।
Bezahlen, अदा करना। Der Mann muss die Rechnung bezahlen. आदमी को बिल पे करना पड़ेगा। Buchen, बुक करना। इसको हम reservieren भी कह सकते हैं और वो भी अपने बाद Akkusativ केस ही लेता है। Ich buche ein Zimmer. मैं एक कमरा बुक कर रही हूँ। Lernen, सीखना। Ich lerne kein Englisch. मैं कोई इंग्लिश नहीं सीख रही। नाउन्स को हम kein, keine के साथ निगेट करते हैं और वर्ब्स को हम nicht के साथ निगेट करते हैं। तो kein हमें ये बता रहा है कि lernen अपने बाद Akkusativ केस लेता है। Treffen, मिलना। Wann triffst du deine Freundin? तुम अपनी सहेली से कब मिलती हो? इरेगुलर वर्ब है तो treffen ई की जगह आए बन जाता है, जस्ट do और er sie es में, बाकी सभी के साथ ई ही रहता है। Nehmen, लेना। Ich nehme den Pullover. मैं स्वेटर ले लेती हूँ। Mögen, पसंद करना। Wer mag keine Pizza? किसको पिज़्ज़ा नहीं पसंद? Backen, बेक करना। Ich backe einen Kuchen. Verstehen, समझना। Ich verstehe dich nicht. मैं तुम्हें समझ नहीं पा रही। Vergessen, भूल जाना। Die Frau hat den Termin vergessen. औरत अपॉइंटमेंट भूल गई है। Bekommen, हासिल करना, मिलना, यानी मिलना किसी चीज़ का मिलना ना। Ich habe einen Brief bekommen. मुझे एक लेटर मिला है। आप नोट करें कि यहाँ पे Perfekt का यूज़ हुआ है। उसके बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो भी मैं वीडियो लिंक कर दूँगी। Lernen की तरह sprechen भी अपने बाद Akkusativ केस फॉलो करता है और इसका मतलब है बोलना। Ich spreche kein Deutsch. मैं कोई जर्मन नहीं बोलती। तो यहाँ पर आप नोट करें बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने पहले एग्जाम्पल देखी थी, kein के साथ हुआ क्योंकि यहाँ पर Deutsch एक नाउन है जिसका जेंडर न्यूटर है। Bestellen, ऑर्डर करना। Ich möchte ein Buch bestellen. मैं एक किताब ऑर्डर करना चाहती हूँ। Brauchen, ज़रूरत होना। Ich brauche ein Auto. मुझे एक कार की ज़रूरत है। Kennen, जानना। Ich kenne ihn nicht. मैं उस लड़के को नहीं जानती। Er Akkusativ में ihn में बदल जाता है।
Bitten, रिक्वेस्ट करना। कोई ऐसा लेटर जिसमें आपको छुट्टी चाहिए, आप बीमार हैं, तो एंड में आप लिख सकते हैं Ich bitte um Ihr Verständnis। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। Heiraten, शादी करना। Ich möchte dich heiraten। अब यहाँ पर हम कुछ Dativ के देखेंगे वर्ब्स। Antworten, जवाब देना। Kannst du mir bitte antworten? क्या तुम मुझे प्लीज़ जवाब दे सकते हो? आप नोट करें कि अभी हम सिर्फ A1 की वर्ब्स की लिस्ट चेक कर रहे हैं, थोड़ी ही देर में हम A2 की स्टार्ट करेंगे। Helfen, मदद करना। Ich helfe dir gerne। मैं तुम्हारी मदद करना चाहूँगा। Danken, शुक्रिया करना। Ich danke dir für deine Hilfe। मैं शुक्रिया करती हूँ तुम्हारा तुम्हारी मदद के लिए। Gratulieren, मुबारकबाद देना। Sie gratuliert mir zum Geburtstag। उसने मुझे मुबारकबाद दी बर्थडे पर। Passen, फिट होना। Die Hose passt mir gut। Pant मुझे अच्छी फिट हुई है। अब हम A2 लेवल पर आ गए हैं और उसका पहला ऐसा वर्ब जो कि अपने बाद Akkusativ केस फॉलो करता है वो है hassen, नफ़रत करना। Sie hasst ihn। Lieben और hassen दोनों अपने बाद Akkusativ केस फॉलो करते हैं, तो she hates him। अगर he hates her होता तो ये कैसे आप चेंज करते, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Beantworten, जवाब देना। Ich beantworte die E-Mail। मैं ईमेल का जवाब दे रही हूँ। Beraten, एडवाइस करना, नसीहत करना। Die Ärztin hat mich individuell beraten। Lady doctor ने मुझे अकेले या अलग से नसीहत या एडवाइस किया है। Benutzen, इस्तेमाल करना। Welche Verkehrsmittel benutzen Sie? आप कौन से ज़राए आमदोरफ्त, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करते हैं? Erhalten, मौसूल करना, हासिल करना। Ich habe gerade Ihre E-Mail erhalten। मुझे अभी ही आपकी ईमेल मौसूल हुई है। ये भी Perfekt में है।
Planen, प्लान करना, मंसूबा बनाना। Wir planen eine lange Reise. हम एक लॉन्ग जर्नी, एक लंबा सफ़र प्लान कर रहे हैं। Kopieren, कॉपी करना। Hast du die Dokumente schon kopiert? क्या तुमने ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स कॉपी कर लिए हैं? Speichern, महफूज करना। Herr Müller hat die Dokumente gespeichert. कि मिस्टर मुल्ला ने डॉक्यूमेंट्स महफूज कर लिए हैं, सेव कर लिए हैं। Tragen, पहनना। Ich trage lieber Kleider als Hemden. मुझे पहनना पसंद क्या है? ड्रेसेस पहनना पसंद है शर्ट्स के मुकाबले में। Stehlen, चोरी करना। Der Dieb hat ein Auto gestohlen. चोर ने एक गाड़ी चोरी कर ली है। Stehlen का Perfekt Partizip 2 Form हो जाएगा gestohlen। Erfinden, ईजाद करना, to invent. Graham Bell hat das Telefon erfunden. Graham Bell ने टेलीफोन ईजाद किया है। Anschauen, देखना। Schauen Sie bitte die Bilder an. तस्वीरों को प्लीज़ देखें। Genießen, enjoy करना, मज़ा करना। Ich genieße mein Wochenende und koche etwas Leckeres. मैं अपना वीकेंड एंजॉय करती हूँ और पकाती हूँ कुछ मज़ेदार। Stören, डिस्टर्ब करना, परेशान करना। Ich werde Sie nicht mehr stören. मैं अब आपको मज़ीद परेशान नहीं करूँगी। Unterstützen, सपोर्ट करना, सहारा देना, मदद करना के मतलब में आता है। तो mein Vater hat mich immer finanziell unterstützt. माली तौर पर मेरे वालिद ने हमेशा मुझे सहारा दिया है, मेरी मदद की है। Vereinbaren, अरेंज करना। Ich würde gerne einen Termin mit dem Arzt vereinbaren. मैं चाहूँगी एक अपॉइंटमेंट बुक करना, अरेंज करना डॉक्टर के साथ। Vorbereiten, तैयार करना। Im Moment bereite ich eine Präsentation vor. इस वक्त मैं तैयार कर रही हूँ एक प्रेजेंटेशन। Respektieren, इज़्ज़त करना। Wir müssen unsere Eltern respektieren. हमें अपने वालिदैन की इज़्ज़त करनी चाहिए।
Präsentieren, पेश करना। Morgen präsentiere ich meine Projektarbeit. कल मैं प्रेजेंट कर रही हूँ अपने प्रोजेक्ट का काम। Kennenlernen, जानना, किसी को जानना ना। Wie kann man schnell neue Leute kennenlernen? कोई बंदा जल्दी जल्दी नए लोगों को कैसे जान सकता है? Kennenlernen वैसे एक टूटने वाला वर्ब है, लेकिन यहाँ पर मोडाल वर्ब की वजह से एंड पर वो फुल फॉर्म में लगा है। Aufmachen, खोलना। जो öffnen, schließen हमने पहले किया है वो आप A1 लेवल पे याद कर सकते हैं, और aufmachen, zumachen, an और ausmachen ये सभी आप A2 लेवल पे याद कर लें तो आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। तो aufmachen खोलना, machen Sie bitte die Tür auf, आप प्लीज़ दरवाज़ा खोल दें। Zumachen बंद करना, Kannst du bitte das Fenster zumachen? क्या तुम प्लीज़ खिड़की बंद कर सकती हो? Wählen, चूज़ करना, मुंतखब करना। Er hat seine Worte sorgfältig gewählt. उसने अपने लफ्ज़ों का इंतखाब ध्यान से किया है, उनको ध्यान से चूज़ किया है। Sorgfältig, carefully. Absagen, कैंसिल करना। जो हाली sagen था उसका मतलब है बोलना, लेकिन absagen हमें याद रखना होगा, इसका मतलब होता है कैंसिल करना। Ich muss die Einladung leider absagen. मुझे अनफॉर्चुनेटली इनविटेशन को कैंसिल करना पड़ेगा। Bedienen, सर्व करना। Lena ist eine Kellnerin, sie bedient die Gäste. Lösen, हल करना। Kannst du bitte das Problem lösen? क्या तुम प्लीज़ मसले को हल कर सकते हो? Erwarten, एक्सपेक्ट करना, तवक्को करना। Ich erwarte die Lieferung übermorgen. परसों, जो कि आने वाला परसों है, मैं तवक्को कर रही हूँ अपनी डिलीवरी की, जो घर में सामान आना है उसके लिए। Die Lieferung, जिससे वर्ब बनता है liefern, डिलीवर करना। अब A2 लेवल के कुछ Dativ Verbs हो जाएं। Glauben, यकीन करना। Er glaubt mir nie, वो मेरा कभी भी यकीन नहीं करता। Erlauben, इजाज़त देना। Erlauben Sie mir, mich vorzustellen. मुझे इजाज़त दीजिए आप अपना तारुफ करवाने के लिए। यहाँ पर एक Zusatz इस्तेमाल हुआ है।
Wünschen, ख्वाहिश करना। Ich wünsche dir gute Besserung. मैं विश करती हूँ तुम्हें अच्छी सेहत। तुम्हारी सेहत जो ख़राब हो गई है तो gute Besserung कहते हैं गेट वेल सून को। Verzeihen, माफ़ करना। Bitte verzeihen Sie mir für die Verspätung. मुझे माफ़ कीजिएगा, माजरत कीजिएगा मेरी कि मैं लेट आई हूँ ना, फॉर द डिले। Passieren, होना। Das ist mir noch nie passiert. यहाँ पर आप नोट करें, passieren एक ऐसा वर्ब है जो कि sein के साथ Perfekt बनाता है, तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा ऐसा तो मेरे साथ कभी भी नहीं हुआ है। Gehören, मलकियत होना, कोई चीज़ किसी की होना। Die Mikrowelle gehört mir. Microwave मुझसे बिलोंग करता है। Gefallen, पसंद होना। Deine Regenjacke gefällt mir echt gut. तुम्हारी रेन जैकेट या रेन कोट मुझे वाकई बहुत अच्छा लगा है। Schaden, नुकसान पहुंचाना। Rauchen schadet der Gesundheit. वैसे die Gesundheit होता है, लेकिन इसके Dativ होने की वजह से इसको भी फिर हम Dativ में ले गए हैं। तो स्मोकिंग नुकसान पहुंचाती है सेहत को। Fehlen, याद करना। Du fehlst mir so sehr. Schmecken, Taste करना। Eis schmeckt mir gut. Vertrauen, भरोसा करना। Ich vertraue meinem Anwalt nicht mehr. मैं मज़ीद अपने लॉयर पर भरोसा नहीं कर रही। Folgen, पीछा करना। Der Polizist folgte dem Dieb. Präteritum, तो पुलिस ऑफिसर ने फॉलो किया था चोर को। Der Dieb होता है तो यहाँ पर वो Dativ में चला गया। Wehtun, दर्द करना। जो सारी Schmerzen होती हैं, चाहे Kopfschmerzen, Zahnschmerzen, Rücken oder Halsschmerzen, किसी को भी आप wehtun के साथ भी मेंशन कर सकते हो। तो सेंटेंस हो जाएगा सर दर्द का। Mein Kopf tut mir sehr weh. मुझे बहुत सर में दर्द हो रहा है। अब बारी आ गई है जी B1 के कुछ Akkusativ और Dativ Verbs की। सबसे पहला है anhalten, रोकना या अरेस्ट करना। Der Polizist hielt den Dieb an. Police ने गिरफ्तार कर लिया है चोर को। Pflanzen, लगाना, पौधे लगाना ना या दरख्त लगाना। Wie kann man einen Baum selber pflanzen? कि किस तरह से कोई खुद से दरख्त लगा सकता है।
Verarbeiten, प्रोसेस करना। Wie lange dauert es, bis die Maschine die Daten verarbeitet? कि कितनी देर चलेगी या कितनी देर लगेगी तब तक जब तक कि मशीन डाटा को प्रोसेस करे। Riechen कहते हैं स्मेल को। एग्जाम्पल है er riecht den Braten। ये है जी एक Redewendung जो कि ईडियम होता है। तो वैसे तो Braten का मतलब रोस्टिंग होता है कि उसको स्मेल आ रही है रोस्टिंग की, लेकिन इस Redewendung का मतलब है कि किसी डर को ख़ुद से पहले जान लेना ना कि कोई चीज़ आपको पहले ही पता चल गई है कि कुछ बुरा होने वाला है। ये पिक्चर ली गई है इस वेबसाइट से जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। Gründen, बुनियाद रखना। Mit 25 habe ich meine erste Firma gegründet. 25 साल की उम्र में मैंने अपनी पहली कंपनी की बुनियाद रखी। Hinterlassen, पीछे छोड़ना। कभी कभी ऐसा होता है कि आंसरिंग मशीन पर फ़ोन्स लगे होते हैं, जब हम कांटेक्ट करते हैं किसी भी Behörde में या Arztpraxis में, तो वो आपको ऐसा करने को कहते हैं। Hinterlassen Sie bitte eine Nachricht nach dem Signalton, कि अपना मैसेज छोड़ दें जो ट्यून बजेगी उसके बाद। Entwickeln, बनाना। Letzte Woche hat meine Freundin ein neues Programm entwickelt, कि पिछले हफ्ते मेरी सहेली ने एक नया प्रोग्राम बनाया है, डेवलप किया है। Zerstören, तबाह करना। Der Sturm hat viele Häuser zerstört. तूफान ने बहुत सारे घर बर्बाद किए हैं। Zerreißen, तोड़ना, फाड़ना। Die Frau hat ihre Hochzeitsbilder zerrissen, कि औरत ने अपनी शादी की तस्वीरों को फाड़ दिया है। Bekämpfen, मुकाबला करना। Am Nachmittag bekämpfe ich meine eigene Müdigkeit, कि आफ्टर मिड डे मैं खुद से मुकाबला करती हूँ, किसके साथ? अपनी थकावट के साथ। Müdigkeit, müde आपको याद होगा। Empfangen, मौसूल करना। Der Direktor empfängt heute die Gäste. Director आज वसूल करेंगे मेहमानों को। Beeinflussen, मुतासर करना। Die steigende Nachfrage des Goldes beeinflusst die Preise. बढ़ता हुआ जो डिमांड है बढ़ती हुई सोने की, वो किस चीज़ पर असर करती है? उसकी कीमतों पर।
Raten का मतलब होता है एडवाइस, और आपको याद होगा पहले हमने beraten देखा है जो कि Akkusativ केस लेता है, लेकिन जो raten है वो अपने बाद Dativ केस लेता है। तो der Arzt riet mir, mehr Sport zu treiben. Doctor ने मुझे एडवाइस किया है ज़्यादा स्पोर्ट्स करने के लिए, ज़्यादा एक्सरसाइज करने के लिए। Befehlen, ऑर्डर करना। Ich befehle dir, mir zu helfen. मैं तुम्हें ऑर्डर करती हूँ मेरी मदद करने के लिए। Zuhören कहते हैं ध्यान से सुनने को, तो die Mutter hört den Kindern zu. माँ ध्यान से बच्चों को सुन रही है। Gelingen, कामयाब हो जाना। Es gelingt mir nicht, diese Aufgaben zu lösen. मैं अब तक कामयाब नहीं हो सकी इस टास्क को हल करने में। Genügen, काफ़ी होना। Reichtum allein genügt ihr nicht. उस लड़की के लिए दौलत अकेली ही काफ़ी नहीं है। तो आप नोट करें यहाँ पर हमने इसको Dativ केस में लगाया। अगर मेरे लिए दौलत काफ़ी नहीं है तो वो मैं कैसे लिखूंगी, यहाँ पे नोट करें कि क्या लिखेंगे आप। Misstrauen, भरोसा ना करना। Der Chef misstraut seinem Sekretär. Boss को भरोसा नहीं है अपने सेक्रेटरी पर। Zustimmen, इत्तेफाक करना, किसी की बात से एग्री करना। Da kann ich dir nur zustimmen. कोई ऐसी बात आपके कोलीग ने या आपकी फ्रेंड ने की है जिससे आप एग्री कर रहे हैं तो आप उसे ये सेंटेंस कह सकते हैं कि यहाँ पर तो मैं सिर्फ तुमसे एग्री ही कर सकती हूँ। Zustimmen का ऑपोजिट है widersprechen, जिसका मतलब हो जाएगा एग्री ना करना, इत्तेफाक ना करना। तो warum widersprichst du mir immer? तुम हमेशा मुझसे डिसएग्री क्यों करते हो? तो ये था जी हमारा लास्ट वर्ब। अब तक जो सारे वर्ब्स हमने डिस्कस किए हैं ये रहा उसका ओवरव्यू। इसका स्नैपशॉट लेकर आप इन सभी वर्ब्स को उनके केसेस के साथ याद कर सकते हैं। जाते जाते कुछ एंड रिमार्क्स हो जाएं। इस वीडियो में हमने 100 डिफरेंट वर्ब्स को उनके केसेस के साथ देखा, तो ये इनफ थे आपकी स्पीकिंग और राइटिंग में आपको मदद करने के लिए। सबसे पहला काम आपका ये है कि आप इन सभी को याद करें, उसके बाद इनको यूज़ करना शुरू कर दें रेगुलरली, और तब तक यूज़ करते रहें जब तक कि ये आपके माइंड में स्टिक ना हो जाएं। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इनमें से आपको ऑलरेडी कितने आते थे और कोई और हैं क्या आपके जहन में कोई ऐसे Dativ और Akkusativ केस फॉलो करने वाले वर्ब्स, तो वो भी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं।
ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। क्या इसने आपकी हेल्प की है? अगर हाँ तो अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। किन टॉपिक्स पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी मुझसे शेयर कर सकते हैं। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, चाहें तो सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। चूस।